Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आज आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और टाइमलेस है। सो, देखते हैं आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं और कैसा फील कर रहे हैं, their thoughts and feelings. So सबसे पहले हमारे पास पेज ऑफ सोर्ड्स आ गया है, seven of cups, the hanged man, yes, ace of swords. Okay, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंसान आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं। I do feel कि जैसे वो टेक्स्ट मैसेज लिखते हैं और रिमूव कर देते हैं, और ये काफ़ी टाइम से चल रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि तीन चार दफ़ा उन्होंने सोचा है आपसे कांटेक्ट करने का, उन्होंने टेक्स्ट लिखा भी है और फिर मिटा दिया, और फिर वो आ, एक फ़ेज़ में चले गए जहाँ पर उन्होंने रिफ्लेक्ट करना शुरू कर दिया। आई I really feel कि आपके पर्सन एक बिल्कुल डिफरेंट लाइट में इस कनेक्शन को देखना शुरू हो गए हैं। आ, एक न्यू पर्सपेक्टिव उन्होंने गेन किया है जब से आप लोग साथ नहीं हैं, because I do feel कि आप लोगों का एक डिस्कनेक्ट है आप दोनों के दरमियान, या गैप है, कम्युनिकेशन गैप है। बॉटम पर हमारे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है, four of pentacles. I really feel कि आपके पर्सन की ईगो सेल्फ भी दरमियान में आ रही है। बेसिकली um, मुझे ये फील हो रहा है कि ये इंसान, इनके जहन में बहुत ज़्यादा पहले नेगेटिविटी थी। I do feel कि वो कम हो रही है, ख़त्म हो रही है टाइम के साथ साथ, क्योंकि ये जो कार्ड है the hanged man, ये है a pause for a new perspective. जैसा मैंने आपसे कहा कि ये इंसान एक डिफरेंट लाइट में इस कनेक्शन को देखना शुरू हो गए हैं, इसलिए कभी कभार वो टेक्स्ट लिखते हैं और रिमूव कर देते हैं, बट I really feel कि वो एक ऐसे पॉइंट पर आने वाले हैं जहाँ पर वो लिख कर रिमूव नहीं करेंगे और फाइनली सेंड का बटन वो दबा देंगे। और I do feel कि ये इंसान बैलेंस चाहते हैं, equal balance of give and take, क्योंकि यहाँ पर इम्बैलेंस था, क्योंकि I really feel कि वो सोच रहे हैं कि आप पेशेंटली वेट कर रहे हैं। उनको कहीं ना कहीं ये चीज़ फील हो रही है कि आपको इंतज़ार है उनकी तरफ से बैलेंस का, उनकी तरफ से एक्शन का, कम्युनिकेशन का। उनको ये भी रियलाइजेशन हो रही है कि आपको वेट है कि वो कब इस कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करेंगे जो आप लोगों के दरमियान है, वो कब आपको क्लैरिटी देंगे, आपको इंतज़ार है उनकी तरफ से क्लैरिटी का। सो, आपके पर्सन के जहन में कुछ फियर्स थे, कुछ नेगेटिव उनके बिलीफ्स थे, जिसकी वजह से आप दोनों की मुझे लगता है कि सेपरेशन भी हुई, जिन लोगों की सेपरेशन नहीं भी हुई, आई जस्ट फील कि एक आप दोनों के दरमियान ब्लॉकेज सा है, यानी एक डिस्कनेक्ट सा है। चाहे आप लोग कम्युनिकेट करते भी हैं बट एक गैप है आप लोगों के दरमियान। चाहे आप हस्बैंड वाइफ भी हैं, आई जस्ट फील के जैसे आपको फील होता है कि जैसे इमोशनली आप एक दूसरे से बहुत डिटैच्ड हैं और आज तक एक दूसरे को डीपर लेवल पर समझ नहीं पाए हैं, चाहे आप जीवन साथी बन भी गए हों। सो एक इमोशनल डिस्कनेक्ट है आप लोगों के दरमियान एंड आई रियली फील कि आपके पर्सन उसी गैप को कम करने का सोच रहे हैं। वो डिफरेंट लाइट में, जैसा मैंने आपको कहा कि देखना शुरू हो गए हैं। थ्री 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 वीडियो में मुझे नज़र आया। सो आजकल थ्री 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 बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। इट मीन्स के you are protected, you are on the right path और आपके एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। सो थ्री थ्री आप लोगों के लिए साइन हो सकता है। सो एनीवे आई फील कि ये इंसान बैलेंस लेकर आना चाहते हैं। एंड ये देखिए कि हमारे पास five six seven eight, this is very interesting, which means कि प्रोग्रेस होगी। फाइव सिक्स सेवन एट प्रोग्रेस होगी। And with the ace of swords ये इंसान आपको क्लैरिटी देंगे, ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे। बट मे बी राइट नाउ उनका वही फेज़ चल रहा है कि वो सोचते हैं आपके, आपकी तरफ आने का, आपसे बात करने का, फिर रिमूव कर देते हैं मैसेज, फिर सोचते हैं नहीं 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 अभी राइट टाइम नहीं है, मे बी अभी मुझे ये नहीं करना चाहिए। सो मे बी आपके पर्सन को उनकी हायर सेल्फ की तरफ से भी अभी गो अहेड नहीं मिला है। एंड आई फील कि थोड़ा सा उन्हें रिफ्लेक्ट अभी और करने की ज़रूरत है इस सिचुएशन पर, ताकि जब वो आपकी तरफ आएँ तो कोई कन्फ्यूजन ना हो, बिल्कुल क्लैरिटी के साथ आएँ। सो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि वो जब आपके लिए टेक्स्ट लिखते भी हैं तो उनकी हायर सेल्फ उनको रोक रही है, ताकि उनकी जो ईगो है उसके ऊपर अभी लाइट और डले, कुछ ना कुछ वो और सीखें, कुछ ना कुछ यहाँ पर और उन्हें समझने की ज़रूरत है, और फिर वो क्लैरिटी के साथ आपकी तरफ आएंगे। एंड आई डू फील कि आपके पर्सन, um, को ख़ुद भी क्लैरिटी की ज़रूरत थी और उन्हें मिल रही है क्लैरिटी, और इसीलिए ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.